Hello students, welcome to Biomentors Classes Online. Today we are going to discuss the next topic in our chapter Newton's Laws of Motion. अच्छा, तो आज हम लोग क्या नया टॉपिक डिस्कस करेंगे? तो नया टॉपिक कुछ भी नहीं है, आज फिर से हम लोग न्यूमेरिकल से ही डिस्कस करेंगे, लेकिन थोड़े से आगे पार्ट को हम लोग बढ़ाते हुए मूव ऑन करेंगे। मतलब हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा आगे एक, जो न्यूमेरिकल सीखे हुए न्यूमेरिकल्स हैं उन्हीं में हम लोग थोड़ा सा आगे यहाँ पर बढ़ते हुए चले जाएंगे। जैसे मैं आपको बताता हूं एक क्वेश्चन, हमारे पास में एक टू केजी का ब्लॉक है, इसको रस्सी से जोड़ दिया है मैंने, यहां पर एक थ्री केजी का ब्लॉक है, इसको मैं सौ न्यूटन के फोर्स से ऐसे ऊपर की तरफ खींच रहा हूं। हाँ, तो यहां पर आपको बताना है टेंशन एंड एक्सेलरेशन। इस जगह पर टेंशन आएगी, ये टेंशन बतानी है कितना आएगा, और सिस्टम का एक्सेलरेशन। ठीक है, अब देखो दोनों एक ही रस्सी से जुड़े हुए हैं तो एक्सेलरेशन क्या होगा, सेम होगा। तो ये आपको यहां पर कैलकुलेट करके बताना है। तो भाई how will you going, how you are going to start, कैसे आप लोग स्टार्ट करेंगे? तो देखो करने का तरीका वही है। कैसे, जैसे मान के चलो यदि ये ब्लॉक के ऊपर मैं फोर्स नहीं लगाया होता, ठीक है, फोर्स नहीं लगाया होता तो ये कुछ इस प्रकार से बनता था क्या, यस और नो? मैं बोला सही बात है। अच्छा, इसको करने का तरीका क्या था? इसको करने का तरीका सिंपल था, आपने थ्री केजी का एफबीडी बनाया, नीचे लगा दिया थर्टी, ऊपर लगा दिया टेंशन टी वन, बराबर है। तो यहां से आप लिखोगे टी वन बराबर हो गया थर्टी। ऐसे फिर टू केजी का आपने एफबीडी बनाया तो इस पे लिखोगे नीचे है टी वन और नीचे है ट्वेंटी और ऊपर में है टी टू, तो टी टू बराबर टी वन प्लस का ट्वेंटी। यही करते थे कि नहीं करते थे? सवाल याद कीजिए, बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन अब यहां पर क्या हो गया है, यहां पर ध्यान दीजिए, वो इस केस में जो आपकी जो ब्लॉक्स है वो स्टेशनरी है। क्या है? स्टेशनरी है, मतलब सिस्टम इक्विलिब्रियम में आ गया तो एफ नेट बराबर जीरो हो गया, नेट फोर्स जीरो हो गया, तो आप ऊपर के फोर्सेस और नीचे के फोर्सेस को क्या कर रहे थे, इक्वल कर रहे थे। लेकिन अब इस वाले पर्टिकुलर सवाल में क्या हो रहा है, फोर्स लगा दिया है आपने एक एक्सटर्नली, तो उसके कारण हो क्या रहा है, सिस्टम करेगा मूव। और जब ये सिस्टम मूव करेगा तो किस प्रकार से करेगा, करने का तरीका क्या रहेगा, करने का तरीका बिल्कुल सेम वैसे ही रहेगा जैसे इसमें आपने फॉलो किया है, इसी अप्रोच को यहां पर लेके आना है। तो भैया आप देखिए थ्री केजी वाले ब्लॉक को लेके आ गए, मैंने बोला ठीक है थ्री केजी वाले को लेके आए, तो भैया थ्री केजी वाले पर नीचे आपका थर्टी लगेगा, इसमें तो कोई शंका नहीं है, बिल्कुल नहीं है, और इस पर ऊपर टेंशन लगेगी और ये पूरा सिस्टम ऊपर चलेगा। ये पूरा सिस्टम क्या होगा, ऊपर चलेगा। और यदि ये ऊपर चलेगा तो भैया यहां पर एफ नेट बराबर क्या लगेगा, एम ए लगेगा। तो आप लगाओगे टी माइनस का थर्टी बराबर थ्री ए, इक्वेशन नंबर वन। भाई बड़ा फोर्स माइनस छोटा फोर्स, और बड़ा फोर्स किसे कंसीडर किया जाता है, जिस डायरेक्शन में मोशन हो रही है। ये हो गया एक। दूसरा आप क्या कर दीजिए, दूसरा हम लोग क्या करते हैं, टू के जी वाले ब्लॉक को पकड़ते हैं। देखो टू के जी वाले ब्लॉक पे देखिए क्या हो रहा है, तो टू के जी वाले ब्लॉक पर टेंशन लग रही है नीचे, भैया देखो ये टेंशन इस पे भी लगेगी, ओके। इसका खुद का वेट है twenty, two into ten twenty, और ऊपर में ये लग रहा है हंड्रेड न्यूटन का फोर्स, और साथ में ऊपर में है एक्सेलरेशन, बराबर है। तो यहां पर इक्वेशन क्या बनेगी, यहां बनेगी hundred minus T minus twenty बराबर टू ए। क्लियर है, मतलब बिल्कुल सही बात है। तो हंड्रेड माइनस ट्वेंटी करोगे तो ये आएगा एट्टी माइनस का टी बराबर इक्वेशन नंबर टू, टू ए, बराबर है। अब मुझे इनको क्या करना है, सॉल्व करना है, तो इक्वेशन नंबर वन और टू को ऐड कर लीजिए। ऐड करते ही क्या होगा, टी से टी कटेगा, अस्सी में से तीस गए तो ये आ गया फिफ्टी बराबर तीन और दो पांच, तो फाइव ए, तो ए की वैल्यू आ जाएगी ten metre per second square. बात समझ में आ रही है। अब ए की वैल्यू उठा के कहीं पर भी आप पुट कर दीजिए, जैसे मान के चलो यहां पर आपने कर दिया तो टी बराबर आएगा थर्टी प्लस का थ्री इंटू टेन, मतलब टेंशन आएगी यहां पर सिक्सटी न्यूटन। बात समझ में आ रही है। अब देखो कई लोग बोल रहे होंगे सर पहले जो सवाल किए करते थे हम लोग, जो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन वाले सवाल हुआ करते थे, मैं आपको रिकॉल करवा दूं एक बार कि सर आप उसमें क्या कर रहे थे, जैसे मान के चलो ये एम वन है, ये एम टू है, ठीक है, और यहां से आपने फोर्स एफ लगा दिया, तो आप बोलते थे एफ बरा, सॉरी ए बराबर F upon M one plus का एम टू, बराबर है, मतलब सही बात है। तो सर इस कॉन्सेप्ट को यदि मैं यहां लगा दूं तो क्या परेशानी है, मतलब यहां पर यदि मैं बोलूं, देखो सर जी ये रहा आपका टू के जी वाला, नीचे वाला है आपका थ्री के जी वाला, मतलब बिल्कुल सही बात है, और ऊपर में आपने लगा दिया हंड्रेड, तो यदि मैंने इसको ऐसे लगा दिया कि दो और तीन जुड़ गए हमारे, भैया ये टू और ये तीन जुड़ गए, तो हमारे पास में एक पांच के जी का ब्लॉक बन जाता है। तो ऊपर में यदि मैंने ये सॉरी हंड्रेड न्यूटन लगा दिया तो बताओ सर जी यदि एक्सेलरेशन बराबर हंड्रेड अपॉन फाइव करने पर ट्वेंटी आ रहा है तो ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, जबकि आपने अभी तोड़ तोड़ के किया तो आंसर आपका दस आया। तो फिर यहां पर ये लॉजिक लग रहा है, यहां पर फेल क्यों हो रहा है, what is the reason behind this? थोड़ा सा देखो कॉमन सेंस, थोड़ा सा बुद्धि लगाओ आप लोग भी, आपको समझ में आएगा कि भैया कहां पर गड़बड़ी है, क्या गड़बड़ी है। देखो क्या गड़बड़ी है, आपने क्या किया, देखो यहां पर जब आप हो, यहां पर जब आप लगा रहे थे, कॉन्सेप्ट अप्लाई कर रहे थे, तो यहां पर क्या होता, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन थी, बराबर है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन जब यहां वर्टिकल डायरेक्शन में आ रहे हो तो आप एक चीज भूल गए कि यार नीचे आपका फिफ्टी न्यूटन भी तो लगेगा, भाई डब्ल्यू बराबर एम जी तो हमेशा लगेगा ना, उसको तो आप छोड़ नहीं सकते ना, फाइव इंटू टेन बराबर फिफ्टी न्यूटन ये तो लगेगा ना, तो इसको तो आपने छोड़ दिया। तो भैया आपका अभी भी कॉन्सेप्ट वही है, ए बराबर एफ नेट अपॉन एम, लेकिन इस बार एफ नेट कितना आएगा, हंड्रेड ऊपर फिफ्टी नीचे, मतलब हंड्रेड माइनस का फिफ्टी डिवाइडेड बाई पांच, तो देखो कितना बचेगा यहां पर, 50 डिवाइडेड बाई 5 मतलब आंसर 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, जो कि आपने पहले निकाला था वही वाला आंसर यहां पर फिर से मिल गया। कोई गलती नहीं हो रही है, बस गलती हम लोग क्या कर जाते हैं कि भैया हम इस, इस वाले फोर्स को लगाना भूल गए। तो सर फिर तो आपको याद रखना चाहिए था ना। अरे भैया मैं नहीं भूला, मेरे ऊपर उंगली मत तानो सीधा। मैं ये बोल रहा हूं कि हमारे मन में ऐसा अप्रोच आ सकता है। देखो आई एम नॉट सेइंग कि हर स्टूडेंट गलत है, और मैं ये भी नहीं बोल रहा हूं कि सबका आ भी गया होगा। भैया कोई तो एक रहा होगा ना जिसको नहीं आया होगा, तो मैं उस एक स्टूडेंट की जो शंका पॉसिबल है, उसके मन में ऐसा शायद विचार आया हो, तो उसको ध्यान रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए? आप बोलो। आपका सहपाठी है ना, वो आपके साथ में ही पढ़ रहा है, तो उसकी शंका का निराकरण होना जरूरी है। हम ऐसे नहीं कर सकते कि भैया देखो कि सबको इंटेलिजेंट मानते हुए चलेंगे तो फिर प-, Physics पढ़ने में कुछ पता भी नहीं लगेगा, आधे लोगों को तो हवा ही नहीं लगेगी। पंखा चालू करके पंखे के सामने भी बैठ जाओगे तो भी हवा नहीं लगेगी। क्यों? हवा तो यहां से तो चल ही नहीं रही है, यहां तो बंद है हवा। क्लियर है? <clears throat> ओके, सो ये बात समझ में आ गई आप लोगों को। कॉन्सेप्ट कैसे अप्लाई करना ये समझ में आया। अब आपका, आपकी ड्यूटी क्या बनती है बोलो। अब मैंने 2 केजी, 3 केजी, 100 केजी लिया, 100 न्यूटन लिया। अब हम लोग एक और सवाल कर लेते चलो आपकी तसल्ली के लिए। चलो अब देखो इस बार मैंने सवाल लिया। अब सोचो यदि वहां पर आपने, देखो वापस आ जाओ, मैं एक बार और चीज बता देता हूं। यदि आपने सीधा एक्सेलरेशन निकाल लिया होता, सीधा एक्सेलरेशन निकाल लिया होता तो टेंशन निकालनी कौन सी बड़ी बात थी। जैसे मैंने आपको इसका एफबीडी बनवा के बता देता हूं। देखो ये टेंशन हो गई, ये नीचे 30 लग गया, ये ऊपर एक्सेलरेशन, तो आप लिख देते टी माइनस का 30 बराबर 3 इंटू एक्सेलरेशन, आपको पहले से ही मालूम था, तो ये टेंशन यहां से सीधा 60 न्यूटन निकाल सकते थे। या आपको अच्छा नहीं लग रहा तो आप इसका एफबीडी बनाइए। तो देखो यहां पर आपका एक्सेलरेशन है, नीचे ये 20 है, नीचे ये टेंशन है। अब तो बोलो क्या लगाओगे, यहां पे लगाओगे 100 माइनस का 20 माइनस का टी बराबर 2 इंटू एक्सेलरेशन कितना है 10। तो ये देखो टी को इधर भेज दो, इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो 60 बराबर आएगा टी। यहां से भी आंसर, देखो आंसर आप किसी से भी निकालो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, हम किसी से भी आंसर निकाल सकते हैं। मैं ये बात आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन साथ ही साथ में इन छोटी-छोटी चीजों का जो ध्यान आपको रखना है, सवाल हम लोगों ने 10 मिनट में हो सकता है एक ही किया हो, लेकिन जो गलतियां पॉसिबल हैं उनको आपको यहीं पे रिमूव करना है। उसके बाद में आगे गुंजाइश नहीं कि आप गलतियों को रिमूव कर पाओ, क्योंकि यदि ये छोटी-छोटी से पॉइंट यदि आप रह गए तो भैया बहुत परेशानी हो सकती है। चलो एक और, एक और सवाल कर लेते हैं हम लोग। जैसे मान के चलो मैंने सवाल किया, यहां पर ले लिया 3 केजी, यहां पर ले लिया चलो 1 केजी ले लेता हूं, और यहां पर हम लोग कर लेते हैं 80 न्यूटन लगा लेते हैं। लगा लो, करो, कैसे करोगे, अरे फटाफट करो। तो भैया देखो सबसे पहला आसान काम यही रहता है कि आप पहले क्या करो, इस पूरे को एक मान लिया तो ये हो गया 4 केजी, ऊपर लग गया अस्सी न्यूटन, नीचे आपका लग रहा है चालीस, तो एक्सेलरेशन आएगा कितना, एट्टी माइनस का फोर्टी अपॉन टेन, सॉरी टेन नहीं फोर, तो चालीस चालीस, तो एक्सेलरेशन की वैल्यू आ गई आपके पास में टेन मीटर पर सेकंड स्क्वायर। बोलो अब ऐसे सवाल बना के आप कर सकते हो क्या? आराम से कर सकते हो। अब आगे क्या निकालना है, टेंशन। तो भैया टेंशन के लिए आप किसी का भी एफबीडी ले लीजिए। यदि मैंने वन केजी के एफबीडी से देखता हूं तो नीचे लगेगा टेन, ऊपर लगेगी टेंशन और ऊपर लगेगा एक्सेलरेशन बराबर ten metre per second square. Clear है? चलो तो इसको आगे सॉल्व करो, तो ये आएगा, यहां पर करेंगे तो कितना आएगा, टी माइनस का टेन बराबर वन इंटू ए, और वो भी कितना है, बोलो कितना है, टेन। तो भैया ये यहां पर सॉल्व करके टेंशन की वैल्यू आ गई ट्वेंटी न्यूटन। ऐसे कर लो। आपको ये वाला अच्छा नहीं लग रहा है तो आप भैया उसके एफबीडी से कर लो, थ्री के जी के एफबीडी से कर लीजिए। तो थ्री के जी के एफबीडी से कैसे करोगे, ऊपर एटी नीचे थर्टी, नीचे टेंशन टी और ऊपर में ए बराबर है दस। इक्वेशन कैसे बनेगी, आप बनाओगे एटी माइनस थर्टी माइनस का टी बराबर थ्री इंटू टेन, सही है। तो ओवरऑल देखो टी इधर जाएगा प्लस हो जाएगा, ये इधर जाएगा माइनस हो जाएगा, अस्सी में से तीस गए, पचास में से तीस गए, तो भैया टी बराबर ट्वेंटी न्यूटन आ जाएगा। तो एक सवाल में आपको कैसे अप्रोच लगानी है वो आपको थोड़ा थोड़ा सा भी समझ में आ रहा होगा। क्लियर है, श्योर है? बोलो यहां तक कोई परेशानी है क्या? आई डोंट थिंक सो कि यहां तक कोई परेशानी आपको होनी चाहिए। चलो अभी हम लोग जैसे ये एफ नेट बराबर एम ए की कुछ सवाल मैं और करवाता हूं आपको, कुछ थियोरेटिकल सवाल भी तो बन सकते हैं। थियोरेटिकल सवाल में एक बात याद रखना कि आ, कोई भी टाइप का सवाल बन सकता है। हालांकि देखो रॉकेट वॉकेट वाला जो सवाल है वो उसको हम लोग बहुत एकदम लास्ट में डिस्कस करेंगे, तो उसको तो अभी डिस्कस करना ही नहीं, लेकिन अभी के लिए आपको मैं बता दूं कि भैया ऐसे भी कुछ सवाल बनना पॉसिबल है। जैसे मैं आपके पास में क्वेश्चन लिखता हूं, ठीक है, क्वेश्चन लिखने में थोड़ा सा मेरा समय जा सकता है। A constant force of a constant force of ten newton. आप लोग क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा आप आगे बढ़ा लीजिए, ठीक है, जहां पे क्वेश्चन लिख के मिल जाए वहां से आप देखना चालू कर दीजिए। Constant force of ten newton acts on a particle, acts on a particle, stationary particle, इस बात को ध्यान रखना, एक stationary particle of mass ten KG for mass ten KG for ten second. एक बार देख लेना भैया, एक कांस्टेंट फोर्स आए हैं, एक सेकेंड ना, इसको हटा दो, फोर्स की वैल्यू नहीं गिवन है, ठीक है। A constant force acts on a stationary particle of mass 10 kg for 10 second, after which, after which the force, after which the force ceases to act, ceases to act. आगे बोला गया है इस सवाल के अंदर, the particle, the particle moves 50 meter in next 5 second. Particle क्या हो रहा है, अ, अगले 5 सेकेंड में 50 मीटर चल रहा है। और सवाल में बोला गया है फाइंड फोर्स, फाइंड फोर्स, ये फोर्स पूछ लिया है। बोलो सवाल को कैसे करोगे? फोर्स वाला ही चाहिए, Newton's Laws of Motion, वही चीजें चल रही हैं। So how we are going to deal with it, कैसे हम लोग सवाल को सॉल्व करेंगे। देखो अब यहाँ पर वही वाला है कि भैया थोड़ा बहुत काइनेमेटिक्स से रिलेशन है। कैसे? यदि मैं फोर्स की बात करता हूँ तो यार फोर्स बराबर होता है मास इनटू एसेलरेशन। मास आपको 10 केजी दिया है, मैं कहीं से एसेलरेशन निकाल लूँ तो काम बन जाएगा, वो बिल्कुल सही बात है। अच्छा यदि आपको एसेलरेशन निकालना है तो acceleration can be written by v minus का यू अपॉन टी। क्या निकाला जा सकता है? V माइनस का यू अपॉन टी। लेकिन परेशानी है कि v भी नहीं है, तो v को कैसे निकालेंगे? तो v बराबर u प्लस ए टी मत लगा लेना, उससे भी निकालना पॉसिबल नहीं है। लेकिन यहां पर एक बात ध्यान दीजिए, देखो क्या हो रहा है, सवाल को ध्यान से पढ़िए। देखो एक कांस्टेंट फोर्स है जो एक स्टेशनरी पार्टिकल पर लग रहा है, 10 केजी के पार्टिकल पर, कितनी सेकंड के लिए? 10 सेकंड के लिए। After which the force ceases to act, मतलब क्या हो रहा है, उसके बाद में फोर्स लगना बंद हो जा रहा है। यदि फोर्स लगना बंद हो गया मतलब वेलोसिटी क्या हो गई, कांस्टेंट हो गई। और जब फोर्स लगना बंद हुआ उसके बाद में पार्टिकल 50 मीटर अगले 5 सेकंड में गया, तो भैया वेलोसिटी होती है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो यहां पर आपके पास में वेलोसिटी मिल जाएगी 50 अपॉन 5, मतलब 10 मीटर पर सेकेंड। ऐसे सर जी एक कॉन्सेप्ट हम लोग हर जगह लगा सकते हैं कि भैया देखो इस सवाल के अंदर में क्या बोला गया है कि यहां पर उसने क्लियरली हिंट दे दी कि फोर्स हटा दिया है, और एक बार फोर्स हटा गया, एक बार फोर्स हटा दिया तो इसके बाद इसका मतलब क्या, पार्टिकल कांस्टेंट रफ्तार से चलेगा, तो भैया आपका ए बराबर आएगा 10 माइनस का 0 अपॉन में टी। अब ये वाला टी कौन सा, ये वाला टी कौन सा, तो भैया एक्सेलरेशन कहां से मिल रहा है, फोर्स से। तो यहां पर ये वाला जो टी आएगा वो 10 सेकंड आएगा, मतलब आपका एक्सेलरेशन आ रहा है 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ध्यान से देखिए सवाल में क्या पूछा गया, फोर्स, और फोर्स का मतलब है मास इंटू एक्सेलरेशन। अच्छा सर जी यहां पर 10 सेकंड क्यों लिया, यहां पर 5 क्यों नहीं लिया? क्योंकि यहां पर देखो एक्सेलरेशन का मतलब है final velocity minus initial velocity upon time. तो भैया यदि आप रेस्ट से चालू कर रहे हो तभी तो ये 10 तक पहुंच रहे हो, रेस्ट से चालू करके 10 तक पहुंचो, इसीलिए ये वाला समय यहां पर लेना जरूरी है। अब एक्सेलरेशन मिल गया तो फोर्स बराबर आएगा 10 इंटू वन, मतलब फोर्स आ गया यहां पर 10 न्यूटन।
खत्म सवाल। क्या ये वाला क्वेश्चन आपको समझ में आया? बोलो समझ में आया? अब ऐसे ही यहाँ पर और भी वर्ड वर्ड वाले क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं। जैसे मैं आपके बोलूं कि मान के चलो आपके पास में एक शिप है, उसका मास दे दिया, उसको बोला है कि वो रेस्ट में है शुरुआत में, उस पर मैंने कुछ तो भी फोर्स लगाया, ये कुछ तो भी फोर्स लगाने पर हुआ ये है कि वो कुछ तो भी डिस्टेंस चल गया है, तो आपको बताना है स्पीड कितनी है शिप की। बात समझ में आ रही है? सवाल पकड़िए, एकदम सिंपल सा सवाल है। क्या बोल रहा हूं मैं, ध्यान से दीजिए कि मान के चलिए क्वेश्चन है मेरे पास में ऐसा, a force of 10 kilonewton is applied on a stationary ship, stationary ship, shop नहीं है, स्टेशनरी शिप है ये, मतलब रुकी हुई जहाज है, of mass 10 to the power 8 kilogram. Okay, a force of 10 kilonewton is applied on a stationary ship of mass 10 to the power 8 kg. If water resistance, अब देखो सिंपल सी बात है, पानी में जहाज है तो वाटर रेजिस्टेंस होगा, is neglected, is neglected, is neglected and ship moves, ship moves 50 meter in this time interval, in this time interval, find the velocity, find the velocity of ship. बोलो कैसे करोगे आप, जरा ध्यान से देखिए और करके बताइए क्या किया जा सकता है, क्या करना है। देखो इनिशियली तो शिप रेस्ट पे है, बोला यू बराबर है जीरो। अच्छा फाइनल आपसे पूछा है, डिस्टेंस भी आपको दे रखी है 50 मीटर की, एक्सेलरेशन नहीं गिवन है। यदि एक्सेलरेशन मिल जाता है तो मेरा काम बन जाएगा। अब बताइए एक्सेलरेशन कैसे निकाला जाएगा, तो एक्सेलरेशन निकाला जाएगा फोर्स अपॉन मास से। फोर्स कितने का लग रहा है, तो भैया फोर्स लग रहा है टेन किलो न्यूटन, मतलब ten to the power three upon ship कितने की है, ten to the power eight K G. कुछ ज्यादा, एक दो तीन चार जीरो लगे, ज्यादा हो गया बेटा, इसको थोड़ा सा कम कर लीजिए, इतना बड़ा मत बनाइए, पांच के जी ले लिए बस, ठीक है, ओके। तो ये पांच हो जाएगा, तो एक दो तीन चार जीरो, ये पांच जीरो कटेंगे तो ये आएगा जीरो पॉइंट वन। कितना आ गया, जीरो पॉइंट वन आ गया बस, तो आपका काम बन गया। वी स्क्वायर बराबर यू स्क्वायर प्लस का टू ए एस, तो वी स्क्वायर बराबर आएगा जीरो प्लस का टू इंटू ए कितना है जीरो पॉइंट वन इंटू एस कितना है पचास मीटर। तो भैया वी स्क्वायर बराबर कितना आ रहा है, देखो यहाँ पर पॉइंट से तो ये जीरो खत्म हो गई, मैं बोला सही बात है, तो पांच दूना आ गया दस, तो यार v बराबर आ रहा है रूट टेन मीटर पर सेकेंड। कितना आ रहा है? Root ten metre per second. शायद मैं एक जीरो और एडजस्ट कर दूं तो कुछ काम अच्छे से बन सकता है। मतलब कैसे मालूम क्या, मान चलो यदि मैं zero point zero one, one by ten की जगह वन बाई हंड्रेड लिया होता, छोड़ो अब जो भी है, शायद आठ से तो और भी आंसर सही आ जाता, छोड़ो जो भी है, root ten metre per second is the answer. हमें सिर्फ कॉन्सेप्ट से मतलब है, डेटा क्या लिया गया है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलो एक और सवाल करते हैं। देखो ये सब <clears throat> ये जो है ना Newton second laws of motion से रिलेटेड काइनेमेटिक्स से सवाल हैं जो आपको यहां पर क्या होते हैं, करने होते हैं। चलो एक और सवाल करते हैं हम लोग। क्वेश्चन है हमारे पास में, हमारे पास में क्या था, एक आदमी था, मैं मान के चलो मैं ही हूं, a hundred K G man jumps in swimming pool, jumps in swimming pool. तालाब में कूदने तो जाऊंगा नहीं, डर है, स्विमिंग पूल में कूदेंगे। From height of five metre, height of पांच मीटर की ऊंचाई से मैंने यहां पर जंप लगा दी, पांच मीटर की ऊंचाई से मैंने क्या कर दी, जंप लगा दी। If man stops in, और man stops in covering 0.4 metre, मान चलो मैं 0.4 मीटर की मैंने डिस्टेंस कवर करी और इतने में रुक गया, ठीक है, इतने में क्या हो गया, रुक गया। नहीं ऐसा, हम्म, एक काम करते हैं, इसको टाइम से ले लेते हैं। चलो पिछला सवाल डिस्टेंस से ले लिया था ना, इस बार टाइम से ले लेते हैं। पिछला किससे लिया था मैंने, डिस्टेंस से लिया था, 50 मीटर चला था, तो इस बार टाइम से ले लेते हैं। तो मैंने बोला स्टॉप्स इन, कवरिंग भी नहीं आएगा फिर तो, stops in 0.4 second, 0.4 second, find average force exerted by, exerted by water on man. ठीक है, पानी ने आदमी पर कितना फोर्स लगाया, बोलो कैसे करोगे, हाउ। तो आप बोले सर जी एफ बराबर एम ए लगा लेते हैं। मैं बोला चलो ठीक है, कोशिश करके देखते हैं। तो अब यहां पर देखो क्या हो रहा है, सवाल को ध्यान से पढ़ो। आपका 100 किलोग्राम वाला एक आदमी है, स्विमिंग पूल में कूद रहा है और 5 मीटर की हाइट है।
लेट से ये आपका स्विमिंग पूल ठहरा और यहां से पांच मीटर की ऊंचाई हो गई है, ये कितनी ऊंचाई हो गई, पांच मीटर की ऊंचाई हो गई। अब यहां से आपने सोचा है कि यहां से कूदा जाएगा, ठीक है। अब सोचिए यदि ये यहां से कूदा तो ये तो ग्रेविटी हो गई, ये क्या हो गई, मोशन अंडर ग्रेविटी का क्वेश्चन हो गया ये तो, बराबर है। और जब ये यहां से कूदेगा, मान के चलो ये मुंडी नीचे ऐसे कूद रहा है अभी ये, तो इस समय इसकी स्पीड क्या है, कोई आइडिया है? कोई आइडिया नहीं है। अब जब ये यहां से कूदा तो मैंने बोला कि अंदर घुसेगा पानी के अंदर, यहां से लेकर के यहां तक इसको 0.4 सेकंड लगे और यहां पर जाकर इसकी फाइनल वेलोसिटी क्या हो गई, जीरो हो गई। ये मेरा आदमी देखो, ये उसकी मुंडी रेस्ट पे आके पहुंच गया। इसके बाद में वो वापस जाएगा, वो अलग बात है। लेकिन ये पूरी जो प्रोसेस हुई है यहां से लेकर के यहां तक की, यहां पर आपको बताना भैया पानी ने फोर्स लगाया होगा उस पर उल्टी डायरेक्शन में, तभी तो वो जाके रुक गया, नहीं तो क्या है, यदि फोर्स नहीं लगेगा तो वो कंटिन्यूअसली क्या होता रहेगा, चलता ही रहेगा। अब इस सवाल में कैसे करें, तो यहां पर अब एक्सेलरेशन निकालने की बात करते हैं, तो यहां तो टाइम दे रखा है, तो कई लोग बोलेंगे सर सिंपल सी बात है, पहले यहां की वेलोसिटी निकाल लेते हैं। बोला यार ये भी आइडिया अच्छा है। देखो अब यहां से यदि मैं करता हूं तो ये यहां से कूदा और यहां तक वेलोसिटी कैसे निकालोगे, वी स्क्वायर बराबर का यू स्क्वायर। देखो डायग्राम बनाना सीखिए हमेशा, इसलिए देखो डायग्राम बनाते तो कई बार सवाल आसान हो जाते हैं। जो स्टेटमेंट दिया है उन्हीं से बनाया। तो देखो यहां पर खड़ा होके कूदा है, मतलब इनिशियल वेलोसिटी जीरो है। फाइनल तो आप निकालना चाहते हो, टू इंटू ग्रेविटी है कितनी, माइनस का दस इंटू हाइट एस कितनी है, माइनस का पांच। भैया देखो ये आपका ओरिजिन हो गया ना, अभी यहां से कूद रहा है तो, तो ये नीचे की तरफ पांच आएगा तो ये अपने आप आएगा, तो वी स्क्वायर बराबर पांच दूना दस, ये आ गया हंड्रेड, तो v बराबर आ गया दस मीटर पर सेकेंड। मैंने बोला ठीक है। अब क्या हो गया, ये होने के पश्चात, ये होने के पश्चात अब आप क्या कर सकते हो जरा देखिए। अब आप क्या बोलोगे, यहां पर वेलोसिटी मालूम हो गई, यहां पे जीरो है मालूम है, टाइम मालूम है, तो सर जी v बराबर का u प्लस ए टी किस दिन काम आएगा। मैंने बोला ये वाली बात भी सही है। फाइनल जीरो, इनिशियल है दस, प्लस का एक्सेलरेशन ही निकालना है और टाइम कितना है जीरो पॉइंट फोर, तो भैया a बराबर आएगा टेन डिवाइडेड बाई जीरो पॉइंट फोर और ये माइनस आएगा तो पॉइंट हटाओगे जीरो आएगा, तो एक्सेलरेशन आगे कितना, चार से काटोगे दो, चार पंजे बीस, माइनस का twenty five metre per second square. ये बात समझ में आई क्या? मैंने बोला सही बात है, माइनस का ट्वेंटी फाइव मीटर, सॉरी क्या बोलते हैं, माइनस का twenty five metre per second square का ये क्या आ गया इसमें, एक्सेलरेशन आ गया। और यदि मैं ऐसे कर देता हूं, ठीक है, ओके, तो आप बोलोगे फोर्स कितना आएगा, मास इंटू एक्सेलरेशन, तो ये आएगा कितना, 100 केजी का मास है और माइनस ट्वेंटी फाइव, तो ये आएगा 2500 न्यूटन। बोलो सही है क्या? ओके ठीक है, ये बात समझ में आई। एफ बराबर एम ए से कर लिया, मेरे पास में फोर्स आ गया। अब देखो मैं इस सवाल को ऐसे सॉल्व करते हुए निकला हूं, क्वेश्चन वहां लिखा लेकिन मैं सॉल्व ऐसे ही करते हुए निकला हूं। ये क्या है ना, मेरी आदत हो गई, क्या होता है ना, यहाँ पे खाली जगह मिलती है, मैं यहाँ से सॉल्व करना चालू करता हूँ, फिर जगह जैसे जाती है वैसे वैसे मैं यहाँ तक सरकने लगता हूँ। तो ये आंसर है। अब देखो इसी बात को समझिए, बेसिकली ये जो सवाल आपने किया, ठीक है, सवाल तो आपका हो गया ना कि कोई परेशानी है, सवाल में कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए ना। हो जरा यहाँ पर देखिए क्या है ना, एक कुछ एक चीज मैं आपको यहाँ पर समझाने की कोशिश करता हूं, वो ये है कि बेसिकली देखो यहां पर पूछ रहा है वो फोर्स, क्या पूछ रहा है, एवरेज फोर्स। तो हम लोगों ने जो पढ़ा है फिर उसका क्या सिग्निफिकेंस है, हमने क्या पढ़ा है, हमने पढ़ा है फोर्स बराबर rate of change of momentum, rate of change of momentum. फिर ये किस दिन काम आएगा कि बस ये ऐसी पढ़ लिया और छोड़ दिया, नहीं बेटा देखो ये भी काम आएगा। कैसे, तो आप लिखोगे पी फाइनल माइनस का P initial upon delta T या डीपी बाई डी टी जो भी है उसको मैंने यहां पर ऐसे फॉर्मेट में लिख दिया क्योंकि आपको एवरेज फोर्स चाहिए, मतलब ठीक है। तो ये देखो पी फाइनल का मतलब होता है mass into velocity final minus mass into velocity initial upon delta T, yes और नो, बिल्कुल सही बात है। तो भैया देखो फोर्स एवरेज जो लिखा जाएगा वो मास को आप बाहर निकाल लीजिए, तो ये बन के आ रहा है वी फाइनल माइनस का E V initial upon delta T. एक बात बताओ, ये तो एक्सेलरेशन को ही डिनोट कर रहा है ना, और बाद में आप मास से मल्टीप्लाई कर रहे हो, मतलब जो हमने किया था वो यही चीजें हैं, बस उसको रिप्रेजेंट करने का तरीका अलग है, इससे ज्यादा और कुछ नहीं है। अब आप यहां पर देखिए तो कितना लिखेंगे, मास लिखेंगे 100 बराबर है, वी फाइनल कितना हो रहा है, तो ये देखो यहां से लेकर के यहां तक की कहानी में वी फाइनल तो जीरो है, वी इनिशियल कितना है, तो यार वी इनिशियल है आपका इस डायरेक्शन में 10 है, तो आप इसे माइनस टेन ले ले सकते हैं, अपॉन डेल्टा टी कितना है 0.4 है, इसको सॉल्व कर लीजिए, you will get the answer same as 2500 newton. क्यों पॉइंट हटाओगे जीरो बढ़ाएगी, चार से काटोगे 25, ये जीरो ढाई सौ और ये जीरो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो जाएगा। 2500 न्यूटन ये अभी भी आया, बस क्या है अब ये 2500 न्यूटन आया प्लस में आया, मतलब इसकी डायरेक्शन ऊपर है, बात समझ में आ रही है, पॉजिटिव आते। सो ये यहाँ पर कहानी होती है, बस सवालों को आपको क्या है ना प्रॉपरली आइडेंटिफाई करना है। ऐसा ही एक सवाल मैंने आपको पहले भी करवाया हुआ है, जैसे एक लकड़े का पट्टा लिया, उसमें मैंने गोली दागी तो लकड़े के अंदर इतना घुस के रुक गई, बराबर है। यहां पर मैंने आदमी को स्विमिंग पूल में कुदा दिया, बस गोली वाले और इस सवाल में क्या डिफरेंस आ रहा था, गोली वाले सवाल में क्या, गोली बंदूक की नाल से निकली कि तुरंत उसने स्पीड है, बाद में जाके रुक रही है, और बंदूक से लेकर के और वो जो लकड़े का पट्टा है वहां तक जाते समय उसकी वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं है। लेकिन इस सवाल में क्या हो रहा है भैया, यहां से वो रेस्ट से कूदर यहां पर आते आते उसमें वेलोसिटी का क्या हुआ है, इंक्रीमेंट हुआ है। अब यही सवाल को मैं पांच की जगह पचास मीटर से कुदवा के दे दूं, पचास मीटर से कूदोगे तो पहले डर लगेगा, वो एक अलग बात है, लेकिन हो सकता है कि नहीं हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। अच्छा, इसी के जैसा एक और बहुत ही अच्छे से एक सवाल और होता है, गुब्बारे वाला ही एक सवाल होता है। गुब्बारा मतलब कैसे, वो गैस का गुब्बारा होता है ना जिसमें हाइड्रोजन गैस भरी होती है, तो हाइड्रोजन गैस भरी होती है तो क्या होता है, गुब्बारा ऊपर की तरफ जाने लगता है, जाने लगता है नहीं जाने लगता है, यस मैं, मैं बोलता हूँ जाने तो लगता है। तो हम लोग ऐसा ही एक सवाल कर लेते हैं। क्वेश्चन है हमारे पास में, hydrogen gas filled, hydrogen gas filled balloon, ठीक है, एक हमारे पास में गुब्बारा है जिसके अंदर में क्या हो रहा है, हाइड्रोजन गैस भरी हुई है। इसका हम लोग कुछ तो भी मास ले लेते हैं, has the mass of 25 gram. मैंने क्या बोला, इसका पूरा लिख देता हूं, चलो 25 ग्राम मास है। अब 25 जी मत पकड़ लेना, 250 न्यूटन हो जाएगा वेट, 25 किलो का गुब्बारा उड़ा रहे हो आप बैठ के, वो भी हाइड्रोजन से भरा हुआ। Hydrogen gas filled balloon has the mass of 25 gram. मैंने बोला ठीक है, अब ये क्या कर रहा है, इसको हम लोगों ने छोड़ दिया। अब जब छोड़ दिया तो ये जा रहा है ऊपर। When it is released, when it is released, when it is released, जब मैंने इसको छोड़ा, it goes, it goes up in the air, ये अंदर ऊपर की तरफ जा रहा है। किधर जा रहा है? देखो सवाल कॉमन वही बन रहा है कि सवाल में गुब्बारा यहां से नीचे से ऊपर की तरफ जाने लगा। जब ये ऊपर जा रहा है, at the same time, at the same time, उसी समय जब वो ऊपर की तरफ उसने चलना चालू किया, at the same time gas जो है वो उसमें से लीक होना चालू हो गया। Gas starts leaking from balloon at the rate of, अब ये कुछ तो भी रेट होगी जिसपे इसमें से क्या निकल रही है, हवा नीचे की तरफ निकल रही है। तो मैंने बोला वो जो गैस निकल रही है वो निकल रही है 5 सेंटीमीटर पर सेकेंड। ओ माय गॉड, मैंने क्या बोला, 5 सेंटीमीटर प्रति सेकंड की इसमें क्या निकल रही है, गुब्बारे में से हवा निकल रही है। मैं बोला ठीक है भैया, और क्या हो रहा है यहाँ पे, एंड अब देखो हवा या गैस जब गुब्बारे में से बाहर निकलेगी तो गुब्बारा क्या होगा, पिचकना चालू हो जाएगा। तो मैंने बोला land the balloon shrinks, balloon shrinks completely, completely in five second. मैंने बोला पाँच सेकंड के अंदर में गुब्बारा पूरा पिचक गया। आप चाहें तो ये समय ज्यादा भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पच्चीस ग्राम का गुब्बारा है, पाँच मिनट में पाँच सेकंड में पूरी हवा यहाँ से निकाल दी है मैंने। तो भैया यहाँ पर पूछा गया है find the average force, find the average force acting on balloon, acting on balloon, balloon पर कार्यरत कुल एवरेज फोर्स यहां पर बताना है। तो अब देखो इसीलिए मैंने थोड़ी देर पहले जो आपको करवाया था ना एफ बराबर D, D P by D, तो उसी से करने की कोशिश करते हैं। कुछ हो सकता है क्या देखो, तो एफ बराबर आपके पास में आता है D P by D T, जिसे आप लिखते हो D by D T of M into V, बराबर है। तो यहां पर देखिए क्या चीजें दे रखी है और कैसे दे रखी हैं। तो देखो इसको लिखा जाता है भैया, देखो मैं आपको पूरा पढ़ाया हुआ है, एफ बराबर होता है M into D V by D T plus का V into D M by D T, बराबर है क्या। अब बताओ क्या करें, किस कॉन्सेप्ट से हम लोग यहां पर करते हैं, फटाफट सोचो। ये पूरा लग जाएगा ना ये वाला, यही है हमारा कॉन्सेप्ट। अब यहां पर सवाल के अंदर में पढ़ो तो देखो हम लोगों को मालूम है कि भैया इस गुब्बारे का मास कांस्टेंट है क्या, नहीं। इस गुब्बारे का मास कांस्टेंट है क्या, नहीं। क्या इस गुब्बारे की वेलोसिटी चेंज हो रही है क्या, बिल्कुल भी नहीं हो रही है। मतलब भले ही आप कॉन्सेप्ट गलत लगाओगे वो एक अलग बात है, क्योंकि आप देखो पता है क्या लगाने वाले, मैं आपको समझा देता हूं। आप लगाओगे m into V upon T लगाओगे और आपका आंसर आएगा, लेकिन कॉन्सेप्ट पकड़ने की बात चल रही है यहाँ पे। तो यहाँ पर समझिए जरा, देखो इसके दो स्टेप है बराबर। एक्चुअल में तो यही फॉर्मूला सिखाया कि नहीं सिखाया मैंने, मैंने यही फॉर्मूला सिखाया। बाद में मैंने बोला कि यदि मास कांस्टेंट है तो ये वाली स्टेप जीरो हो जाती है, बराबर है, rate of change of mass zero हो जाता है। लेकिन यहां पर ध्यान से देखिए क्या हो रहा है, सवाल के अंदर को फिर से पढ़िए। तो इस सवाल के अंदर में बोला गया है कि गुब्बारे का इनिशियल मास है 25 ग्राम, बराबर है। जब इसको छोड़ा गया है ऊपर जा रहा है, at the same time gas starts leaking from the balloon at the rate of 5 centimetre per second. ये 5 सेंटीमीटर पर सेकंड क्या है, क्या ये वेलोसिटी है 5 सेंटीमीटर पर सेकंड, यस और नो? क्या ये rate of change of velocity है? नहीं, ये rate of change of velocity नहीं है, ये आपकी कांस्टेंट वेलोसिटी है। मतलब ये तो यहां पर गड़बड़ी हो रही है भैया हमारे साथ में, बात समझ में आ रही है? सो, इसका मतलब ये है। और देखो यहां से क्या, and balloon shrinks completely in 5 second. 5 second में गुब्बारा पूरा पिचक गया, इसका मतलब इनिशियली 25 ग्राम का गुब्बारा था, 5 सेकंड में उसका मास क्या हो गया, जीरो हो गया।
मतलब यहां से मैं एक चीज कह सकता हूं कि मुझे dm by dt given है। क्या गिवन है? dm by dt given है। कितना गिवन है? पांच ग्राम पर सेकंड। ध्यान से देखिए, पांच ग्राम, ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट किया क्योंकि हमारा सब कुछ किलोग्राम में चलता है। पांच ग्राम पर सेकेंड। क्या ये dm by dt नहीं है? यस, ये dm by dt है। और साथ में आपको क्या गिवन है? वेलोसिटी गिवन है, वेलोसिटी कांस्टेंट है तो वेलोसिटी कांस्टेंट। तो इसका मतलब ये है कि इस पर्टिकुलर सवाल में, इस पर्टिकुलर सवाल में dv by dt क्या है? जीरो, क्योंकि वेलोसिटी कांस्टेंट है तो ये वाला पूरा स्टेप क्या हो जाएगा? जीरो, तो ये वाला बचेगा। तो भैया F बराबर आएगा v dot dm by dt। अब देखो सवाल तो आप गलत भी करोगे, m into v upon t से ही करने वाले हो, मैं आपको बता दूं, वैसे भी सवाल आप उससे ही कर लोगे, लेकिन कॉन्सेप्ट को पकड़वाना मेरा काम है। अब वो कितनी देर तक आप पकड़े रखते हो वो एक अलग बात है। रॉकेट के टाइम पे ऐसे सवाल बनेंगे, इसलिए ध्यान रखना, ठीक है। तो भैया वेलोसिटी क्या है? पांच सेंटीमीटर पर सेकेंड है, मतलब इसको मीटर में करोगे तो into ten to the power minus two आएगा। And D M by D T मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है five into ten to the power minus का थ्री अपॉन में पांच। तो यहां पर फोर्स देखो, ये तो सब माइनस माइनस वाली चीजें हैं क्या? चलो ठीक है, आंसर आ रहा है five into ten to the power minus का फाइव न्यूटन। चलो ठीक है, छोटा सा आंसर आ गया, ठीक है ना। ओ सॉरी बेटा, यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट मैं भूल गया, पच्चीस ग्राम का गुब्बारा था, ये दो रह गया आगे वाला। चलो ठीक है, तो दो हटा भी दोगे तो क्या फर्क पड़ेगा, ये पच्चीस लग जाएगा यहाँ पे, बाकी सब कुछ सही है। पच्चीस into ten power minus five newton. कितना छोटा सा आंसर आया बोलो। यस, गुब्बारे का सवाल है तो छोटा सा ही आंसर आने वाला है। ओके चलो, मैंने कुछ और सवाल करवाए यहाँ पे, तो ये कॉन्सेप्ट ध्यान रहेगा, कॉन्सेप्ट इस पे फोकस कीजिए भैया। सवाल को पढ़ के बताइए कि वेलोसिटी कांस्टेंट है या मास कांस्टेंट है, इसको पकड़ना आना जरूरी है। क्यों? जब रॉकेट के सवाल चलेंगे तो रॉकेट में क्या होगा, mass dm by dt given होता है वहां पर। तो इसको मैंने एक आइडिया दे दिया आपको, सवाल नहीं करवा रहा हूं। क्यों? देखो रॉकेट के सवाल के अंदर पूरा एक लेक्चर लगता है पूरा रॉकेट के सवाल में, वो डेरिवेशन को समझने के लिए, वो डेरिवेशन ही जल्दी समझ में नहीं आता है, तो इसलिए रॉकेट के सवाल को हम लोगों ने लास्ट के लिए रख दिया, बाद में करेंगे उसको। क्योंकि देखो रॉकेट के सवाल में लेक्चर होगा एक पूरा खर्च, लेकिन उससे सवाल यदि आप देखोगे जाके तो बुक्स के अंदर में ज्यादा से ज्यादा दो या चार सवाल देखने को मिलते हैं और उस पर रॉकेट का कॉन्सेप्ट निपट जाता है। तो फॉर्मूला बेस होता है बेसिकली, लेकिन उसको समझने में थोड़ा सा ज्यादा समय जाता है, उससे ज्यादा कुछ नहीं है उसमें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखो मैंने कुछ सवाल करवा दिए, ये करवा दिया, अब हम लोग अपने अगले टॉपिक को मूव ऑन कर सकते हैं। और अगला मैं एक छोटा सा टॉपिक उठाता हूं यहाँ पे, यूनिफॉर्म Massive Rope। ये क्या है? यूनिफॉर्म Massive Rope। इसका ये मतलब नहीं है, कई लोगों को मासी सुनाई दे रहा होगा, बेटा मासी उठा के मारेगी तुमको। Uniform massive rope, ये इसका मतलब क्या होता है, ये एक ऐसी रोप है, यूनिफॉर्म मासिव रोप बोलो या हम लोग इसे स्ट्रिंग बोल देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये ऐसी स्ट्रिंग है जिसका कुछ मास है। बेसिकली इसका मतलब समझिए, इसका मतलब ये है कि यू हैव अ रॉड, आपके पास में एक रॉड है जिसकी लेंथ एल है और बेटा इसका जो मास है, इसका जो मास है, द्रव्यमान है, वो एम है। बस खत्म। सर जी इतना आसान है क्या? आसान इतना तो नहीं है, कुछ तो चीजें हुई होंगी ना यहाँ पे। तो अब देखो हम लोगों ने इसमें कॉन्सेप्ट अप्लाई करना चालू करते हैं। आपको याद होगा मैंने बताया था यूनिफॉर्म मासिव रोप, जब रोप में कुछ मास आ जाता है तो उसके हर पॉइंट पर टेंशन समान नहीं होती है, उसके हर पॉइंट पर टेंशन समान नहीं होती है। तो इसको समझने के लिए मैंने क्या किया कि भैया देखो इस पे एक लगा दिया फोर्स, इस पे क्या लगा दिया, एक फोर्स लगा दिया, और हम किसी तो भी रैंडम पोजीशन पर इसमें टेंशन कैलकुलेट करके देखते हैं। तो मैंने बोला लेट से, लेट से मैंने बोला लेट से यहां से x दूरी पर, यहां पर एक पॉइंट कंसीडर कर लेते हैं, यहां पर आपको बतानी है टेंशन। तो ये वाली दूरी अपने आप कितनी हो गई, L माइनस का x। यहां पर आपको टेंशन बतानी है। तो देखो इसको करने का तरीका क्या होता है, इसको देखो ध्यान से देखिए मैं क्या करता हूं, मैं इसके दो टुकड़े बना लूं तो कोई दिक्कत है क्या? ये एक टुकड़ा हो गया जिसकी लेंथ है x बराबर है, ये एक टुकड़ा हो गया तुम्हारा, इसको मैंने ऐसे तोड़ के और ये दूसरे वाले से जोड़ दिया, ये वाली जो लेंथ है ये है L माइनस एक्स, ये टेंशन, ये वाली जो पॉइंट है ये है आपका मास लेस स्ट्रिंग। मतलब मैंने क्या कर दिया, इसके दो ब्लॉक बना दिए और ये वाला जो हिस्सा है इसका कुछ तो भी मास आएगा। बस यही तो है, यही करना होता है बेसिकली। देखो क्या है यार, इसको और इसको मैं मासलेस स्ट्रिंग से जोड़ सकता हूं ना, तो ये दो अलग अलग ब्लॉक की तरह काम करेंगे। यार पूरी एल लेंथ की की जो रस्सी है जिसका कुछ मास है, मतलब एक बहुत बड़ा ब्लॉक हो गया, उसके मैंने टुकड़े मार दिए, इसके मैंने क्या कर दिए, टुकड़े मार दिए। तो टुकड़े मार के सवाल को सॉल्व कर सकता हूं। अब बोलो क्या हो जाएगा, अब मैं यहां पर देख रहा हूं एक एफ फोर्स लग रहा है, लेकिन यहां पे एक प्रॉब्लम है, इसका और इसका मास नहीं पता मेरे को, तो मास कैसे निकालूं? तो कॉन्सेप्ट लगाइए, देखो एकदम बेसिक मैथ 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 मैथमेटिक्स का कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट ये कहता है कि यदि एल लेंथ की रॉड है तो मेरे पास में मास है एम, यदि लेंथ की रॉड वन होगी तो मास आएगा एम बाई एल, लेकिन यदि मेरे पास रॉड की लेंथ एक्स होगी तो मास कितना आएगा, M by L into X. Yes और नो?
और इस वाले का क्या हो जाएगा, एल लेंथ की रॉड का मास एम, वन लेंथ की रॉड का मास एम बाई एल, तो भैया एल माइनस एक्स लेंथ की रॉड का मास आएगा M by L into L minus का एक्स, बराबर है। ये मासेस मिल गए। अब ये मासेस मिलने से क्या फर्क पड़ने वाला है, तो भैया सिंपल सी बात ये है कि इस पे जो भी आप टेंशन की बात करोगे, इस पॉइंट पर टेंशन टी इधर होगी, यही टेंशन यहां पर आएगी कि नहीं आएगी, बिल्कुल सही बात है। अब इसका यदि मास मुझे पता हो और इसका एक्सेलरेशन पता हो तो मैं क्या टेंशन निकाल सकता हूं, तो मैंने बोला टी बराबर आ जाएगा एम ए, बराबर है। मैं इस वाले ब्लॉक की कैलकुलेशन कर रहा हूं, लेकिन सवाल तो अभी भी ये उठ रहा है कि सर जी इसका एक्सेलरेशन भी तो मालूम नहीं है। मैंने बोला थोड़ा सा पीछे आके सोचिए, एक्सेलरेशन क्यों नहीं निकाल सकते, आपको एक पूरी सिस्टम मालूम है ना, ये पूरा सिस्टम मालूम है, इसका मास m है, ये उस पे पूरा एक फोर्स आपको मालूम है, तो आप लिख दोगे एक्सेलरेशन बराबर तो F बाई कैपिटल एम आएगा। ये क्यों नहीं मालूम है आपको, मालूम है, तो बस कहानी खत्म कर दीजिए। टेंशन टी आएगा, मास कितना उसका, देखो इस पे बात चल रही है, इसका मास है, इसका मास है m by L into x, yes और नो, और एक्सेलरेशन कितना है एफ बाई एम, एम से एम कैंसल, तो भैया टेंशन बराबर आएगा x upon L into F. समझ में आया क्या? अच्छा, यदि आप यहां से संतुष्ट नहीं है तो यहां से निकालेंगे तो देखो यहां पर क्या हो जाएगा, टी बराबर इसका मास कितना निकाला जाएगा, इसका मास ये रहा m by L into L minus का x into acceleration F by M, और इस तरह से आपने यहां पे कर दी गलती, इस तरह से आपने यहां पे क्या कर दी गलती। क्यों गलती हो रही है सोच के बताओ जरा, सोच के बताओ क्यों गलती हो रही है, कोई गलती लग रही है आपको? ध्यान से देखिए, यदि आप इस पॉइंट पर टेंशन इससे निकालना चाहते हो तो इस पे लगने वाली टेंशन की डायरेक्शन ये आएगी और इसका एक्सेलरेशन ये आएगा, मतलब इसका एफबीडी पे फोकस करो, क्या गलती हो रही है आपको समझ में आया गलती, ये गलती है। यहां पर ध्यान से देखिए, इधर में लगेगा एफ, इधर में लगेगा टी और इधर में आएगा ए, तो इसका मतलब यहां पर आपका लग रहा होगा एफ नेट बराबर एम ए, तो आप लगाओगे एफ माइनस का टी बराबर इसका मास, जो भी इसका मास है एम डैश मान लीजिए और एम डैश इंटू ए, सो भैया यहां से टी बराबर आएगा एफ माइनस का एम डैश इंटू ए, सही है क्या? अब जरा ध्यान से देखिए, अब आप निकालोगे, यहां पर थोड़ा सा मेरे को हो सकता है परेशानी हो करते हुए, एम डैश किधर कितना है, M dash, M dash, M dash, M dash, ये रहा M by L into L minus X, और इंटू क्या है ये, इंटू क्या है ये ए, ए किधर है भैया एफ बाई एम, ठीक है, बस हो गया। अब एम से एम काट दीजिए और सवाल को आगे बढ़ाइए।
T बराबर F minus one by L L minus X into F, T बराबर आएगा F माइनस का F by L into L minus का x, T बराबर आएगा F माइनस का F, देखो यहाँ से F by L into L, तो F by L into L minus minus plus F by L into X, सही है क्या? तो देखो यहाँ पर कैंसलेशन करिए जरा सा, L से L कटेगा तो T बराबर कितना आएगा, F माइनस F प्लस का F by L into X, तो T बराबर आ रहा है X upon L into F, क्योंकि टेंशन तो सेम ही आनी चाहिए थी ना, यस और नो, ध्यान रहेगा इस बात का, नहीं तो यहाँ पर आपने गलती कर बैठे थे, पूरी तैयारी थी पूरी, देखो M से M काट भी दिया तो F by L into L minus X हो गया, बात समझ में आ रही है? तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना। अब देखो यहां पर कैसे है, मैं कहां की टेंशन की बात कर रहा हूं, ये दूसरे एंड से x दूरी पर है, जिस डायरेक्ट, जिस एंड पर आपने फोर्स लगाया है वहां से x दूरी नहीं है, वहां से तो L माइनस एक्स दूरी है। यदि आप इसे घुमा के उल्टा करना चाहें तो वैसे भी कर सकते हैं, लेकिन मेरा मानना देखो क्या है, करने का तरीका आपको ध्यान रखना है, वो ये है कि भैया दो अलग-अलग ब्लॉक में तोड़ दो और बीच में मासलेस स्ट्रिंग लगा दो, आपका काम हो जाएगा। दो अलग-अलग ब्लॉक में तोड़िए और एक मासलेस स्ट्रिंग से जोड़ दीजिए, दो अलग-अलग ब्लॉक में तोड़िए और एक मासलेस स्ट्रिंग से जोड़ दीजिए। क्लियर है, समझ में आ रहा है, श्योर है? ओके, चलो आगे बढ़ाता हूं मैं आपको अभी। हम्म, चलो हम लोग करते हैं एक सवाल। देखो सवाल देखते ही आपको समझ में आ जाएगा कि कोई ज्यादा टेढ़ा काम नहीं है। जैसे मैंने क्या किया, हमारे पास में मान के चलिए एक दो केजी का ब्लॉक है, इन दोनों के बीच में मैंने एक ब्लॉक ये लगा दी, मासिव स्ट्रिंग लगा दी चार केजी, नहीं तीन केजी। ये जो रस्सी है इसका मास है पांच मीटर लेंथ है और पांच केजी इसका मास है। ध्यान सवाल को समझिए, पांच मीटर की रस्सी जिसका मास पांच किलो है। सवाल में पूछा गया है कि भैया यहां से दो मीटर की दूरी पर एक पॉइंट है, यहां पर आपको टेंशन बतानी है यदि मैंने इस पर फोर्स लगाया हो 200 न्यूटन का। कितने का फोर्स लगाया है? 200 न्यूटन का इस पे फोर्स लगाया है, यहां पर टेंशन बतानी है। बोलो सवाल करने का तरीका समझ जाइए कैसे करना है सवाल को। भैया देखो सिंपल सी बात है, सवाल पूरा समझ में आया, चाहे तो आप लिख सकते हैं अपनी ओन लैंग्वेज में। देखो मैं मोस्टली आपको क्या प्रेफर कर रहा हूं, मैं प्रेफर कर रहा हूं डायग्राम बना दो, जिससे सवाल लिखने का जो टाइम है वो आपका कम हो जाता है। बोलो अब समझ में आया? तो भैया सॉल्यूशन के लिए मैं क्या करता हूं, इसको सॉल्यूशन कैसे करेंगे। देखो मैंने क्या कर दिया, यहां से लेकर के ये एक पूरा सिस्टम अलग बना दिया, ठीक है, ये पूरा एक हो गया, तो ये हो जाएगा टू के जी प्लस, प्लस कितना, देखो पांच मीटर रस्सी का मास पांच किलोग्राम है, तो यार ये दो मीटर की रस्सी है तो इसका मास कितना आएगा, दो किलोग्राम, तो ये दो किलोग्राम इसमें ऐड हो जाएगा। ये मासलेस स्ट्रिंग जोड़ी और यहां पर ये दूसरा ब्लॉक आ जाएगा, ये क्या आएगा थ्री के जी, तो ये है ही है, ये तो थ्री के जी है ही है, लेकिन प्लस इसमें इस बार ये वाला मास भी क्या होगा, ऐड होगा, तो इसका कितना आएगा। अच्छा दोनों साइड में मैंने ऐसे ही ले लिया क्या, अरे यार चलो कोई बात नहीं, छोड़ो कोई बात नहीं, ठीक है लेने दो। अब यहां पर बेसिकली आपको क्या पता करना है, टेंशन यदि यहां पर फोर्स लगा दिया हो 200 न्यूटन। बोलो कैसे सवाल सॉल्व करोगे, सवाल को कैसे सॉल्व करोगे। सबसे पहले तो आपको क्या निकाल लेना चाहिए, सबसे पहले आपको निकाल लेना चाहिए एक्सेलरेशन। क्या निकाल लेना चाहिए, एक्सेलरेशन। बोलो एक्सेलरेशन कितना आएगा, 200 न्यूटन का फोर्स, मास कितना है दो और दो चार और छह दस, जीरो जीरो कैंसल, एक्सेलरेशन आ गया 20 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। बोलो अब इसके आगे क्या है, बोलो इसके आगे तो सवाल में कुछ बचा ही नहीं है। अब उसका एफबीडी बना लो भैया, दो और दो ये कितना हो गया, चार केजी का इस पे टेंशन लग रही है बस, और एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में तो टी बराबर आएगा फोर ए, तो टी बराबर आएगा फोर इंटू बीस, मतलब टेंशन आ गई कितनी, अस्सी न्यूटन। टेंशन कितनी आ गई, अस्सी न्यूटन। अच्छा आप चाहे तो यहां से भी निकाल सकते हैं, यहां से यदि मैं निकालूंगा तो बोलो यहां से कैसे निकालेंगे, इसके लिए देखो पहले इसको मिटा दूं क्या अभी, अस्सी न्यूटन आंसर है, याद रखना। क्या थोड़ा जगह की कमी हो गई मेरे से, मिसमैनेजमेंट हो गया। चलो कैसे, ये हो गया छह केजी का, इस पर टेंशन टी इधर, इस पर ये 200 न्यूटन इधर, और सिस्टम पूरा चलेगा ए से इधर, सही बात है। तो लगाओ क्या इक्वेशन बनेगी, 200 माइनस का टी बराबर सिक्स इंटू ए। तो भैया जी आंसर आएगा टी बराबर 200 माइनस का सिक्स इंटू ए कितना था, 20। बोलो टी बराबर आएगा 200 माइनस छह दूना एक सौ बारह, तो टी बराबर क्या 80 न्यूटन अभी भी आया। बोलो ये सेम सवाल है ना, अब दो की जगह तीन लगवा लो, चार लगवा लो, कितने भी लगवा लो, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्लियर है, अरे बात समझ में आ रही है? ओके चलो अब लोग एक और सवाल कर लेते हैं। अब जैसे मैंने ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में करवाया, तो देखो अब एक सवाल से आपका काम हो गया, अब मेरे को इतने सवाल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि बेसिकली हो क्या रहा है, हो क्या रहा है बोलो, मास ही तो है, ब्लॉक बना दिया उस रस्सी को तोड़ के, उस रस्सी को तोड़ के क्या बना दिया, मास बना दिया, सॉरी ब्लॉक बना दिया और उसके साथ में मासलेस स्ट्रिंग अटैच कर दी। कॉन्सेप्ट वही है, चाहे आप भले आप ऊपर लगवा लो, ऊपर लगवाना है तो मैंने बोला जैसे यहां पर मैंने लिया एक टू केजी का ब्लॉक लिया, दोनों को मैंने जोड़ दिया, मान के चलो दो और ये हमारा स्टैंडर्ड दो और तीन केजी का। यार ये दो और तीन, दो और तीन ही बार बार आ रहा है ना, थोड़ा सा डेटा बदलने की कोशिश करते हैं। आ, पता नहीं बदलने जाऊंगा तो कुछ और नहीं हो जाए। चलो ठीक है, जो भी है। ये रस्सी मान लीजिए तीन मीटर है और इसका मास है छह केजी, ठीक है। रस्सी है तीन मीटर की, मास है छह केजी, छह तीन नौ दो ग्यारह, एक और एक ग्यारह, है ना। ध्यान रखना एक और एक दो होते नहीं। तो ये कितना लगा दिया मैंने, मान चलो ये लगा दिया बाईस सौ न्यूटन का फोर्स लगा दिया। कितने का लगवा दिया मैंने, बाईस सौ न्यूटन का यहां पर फोर्स लगवा दिया। अब क्या करूं, बाईस सौ न्यूटन के फोर्स के बाद में सवाल में मैंने पूछ लिया आपसे फाइंड टेंशन। क्या पूछूंगा, find tension at mid point, at mid point. बोलो सवाल कैसे करना है। सवाल करने का तरीका बहुत ही आसान है। क्या करना है, मिड पॉइंट है मतलब इसको बीच में से तोड़ दिया, बराबर है। अब बीच में से तोड़ के सवाल कैसा बन जाएगा, ये सवाल बन जाएगा, देखो ये हो गया दो केजी, ये रस्सी लग गई, सॉरी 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 सॉरी, अरे यार ये बीच बीच में शर्ट टच हो जाता है, उससे हो जाता है। देखो ये बड़ा कर दीजिए जरा इसको, ये रस्सी लगा दी और ये ठीक है, ये छह केजी का है, मतलब ऊपर वाला थ्री केजी और नीचे वाला भी थ्री केजी, सही बात है। तो ऊपर आएगा टू केजी प्लस का थ्री केजी, नीचे आएगा थ्री केजी प्लस का थ्री केजी, सही बात है। और ऊपर जो आपका बाईस सौ न्यूटन का फोर्स है उसमें तो कोई परिवर्तन है ही नहीं है। क्या कोई परिवर्तन? बिल्कुल नहीं है। तो अब बोलो ओवरऑल कहानी क्या होती है, ओवरऑल कहानी क्या हो रही है, तो दो और तीन पांच, तीन और तीन छह, मतलब ये डायग्राम अगला बनाओगे तो आप बनेगा पांच केजी वाला और नीचे है छह केजी वाला और ऊपर है आपका बाईस सौ न्यूटन का फोर्स। सही बात है, यस और नो। बस तो अब आप कर दीजिए। अब आप कैसे करेंगे, तो भैया इसको कंबाइन मान लीजिए मैंने छह और पांच ग्यारह केजी, बराबर है। ऊपर लगा दिया बाईस सौ, नीचे लगेगा एक सौ दस। ध्यान रखना नीचे वाले को गलत मत कर देना, नीचे वाले को भूल गए तो सारा मामला खत्म। ए बराबर क्या, एफ नेट अपॉन एम, बराबर है। एफ नेट मतलब क्या, ऊपर वाले में से नीचे वाले को सब्ट्रैक्ट किया और मुझे लग गया कि मेरा यहां पे डेटा अच्छा नहीं बना। बाईस सौ में से एक सौ दस सब्ट्रैक्ट करो, बाईस सौ में से एक सौ दस सब्ट्रैक्ट करने हैं, जीरो नौ जीरो एक, एक हजार नब्बे और अपॉन में है ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह नौ निन्यानवे बराबर है, ग्यारह नहीं तो एक सौ दस होता है, ग्यारह नौ निन्यानवे। यार एक्सेलरेशन की वैल्यू कुछ ज्यादा बड़ी नहीं आ गई? दो सौ बीस न्यूटन का ले लो इसको, दो सौ बीस कर दो भैया, दो सौ बीस को करोगे तो क्या आ जाएगा? हाँ दो सौ बीस ले लो इसको, एक जीरो कम करो। सॉरी बेटा, एक्चुअली क्या है ना, डेटा से ना आंसर में बहुत फर्क पड़ता है, तो इसलिए मेरे को करना पड़ेगा, मजबूरी है मेरी। दो सौ बीस न्यूटन ले लीजिए, ठीक है, इसको दो सौ बीस कर लेता हूं, इसको दो सौ बीस कर लो, इसको भी क्या कर लो दो सौ बीस न्यूटन। तो इसका मतलब ये अगले वाले को भी आपको दो सौ बीस ही करना पड़ेगा, ठीक है, इस वाले को भी दो सौ बीस कर लीजिए। ओके, ऐसा करते करते मैं यहां तक पहुंच चुका हूं, इसको भी दो सौ बीस कर लीजिए, ठीक है। दो सौ बीस में से एक सौ दस गए तो अब कितना बचेगा? ये पहले मेरे दिमाग में क्यों नहीं आया, चलो कोई बात नहीं। तो ये आएगा एक सौ दस, ये दो सौ बीस में से एक सौ दस गए तो कितने बचेगा, एक सौ दस डिवाइड बाई ग्यारह, तो आंसर आ रहा है दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक है। कई लोग मनी मन सोचते होंगे सर आप है ना पहले से सवाल है ना बना के लिख लिया करो। एक्चुअली क्या है ना, बना के रख भी लूं, कर भी लेता हूं, लेकिन याद नहीं रह पाते, इतना सारा डेटा थोड़ी याद रहेगा। सर पर्ची लेके आया करो, है ना, पर्ची लेके आया करो हाथ में ऐसी छोटी सी, अच्छा ये सवाल नहीं अच्छा नहीं लगता वैसे, ठीक है। एक्सेलरेशन आ गया दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर का, एक्सेलरेशन आ गया दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर का। अब क्या चाहिए थी आपको भैया? टेंशन। कहीं से भी टेंशन ढूंढ लो आप, जैसे यहां पर ही टेंशन निकालोगे कि नहीं निकालोगे, सब पूरा सिस्टम कन्वर्ट इसमें हुआ ही है। तो बोलो क्या करूं, छह केजी वाले पे ध्यान से देखो, छह केजी वाले पे ऊपर लग रही है टेंशन, ऊपर लग रहा है एक्सेलरेशन, नीचे लग रहा है सिक्सटी। इक्वेशन फटाफट से बोल दो, इक्वेशन लिखी जाएगी टी माइनस का सिक्सटी बराबर छह ए, टी बराबर आएगा सिक्सटी प्लस का छह इंटू ए कितना है, ये भी दस ही है, ओके। टी बराबर आएगा एक सौ बीस न्यूटन। बोलो कर सकते हैं क्या? अरे बोलो कर सकते कि नहीं कर सकते? सेम टू सेम सवाल होते हैं ये, मतलब ऐसे टाइप की वैरायटी आपको देखने को मिलेगी। बोलो यूनिफॉर्म Massive Rope में क्या डरने लायक था? कुछ डरने लायक कुछ भी नहीं था। लेकिन हमको यदि पहली बार में आ, ऐसा लगा ना कि मन में डर बिठा लिया तो बस कहानी खत्म, उसके बाद कुछ नहीं बचेगा, उसके बाद सब एकदम क्लीन रहेगा। उसके बाद क्या होती है? शांति। हम्म सो हम लोगों ने अभी यहां तक पहुंच गए। अब बेसिकली देखो यहां से आगे जो है ना, यहां तक सीखने के पश्चात हमारे पास में आता है अगला टॉपिक होता है पुली ब्लॉक सिस्टम। बेसिकली क्या होता है पुली ब्लॉक सिस्टम, जिसे कंस्ट्रेंट मोशन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? कंस्ट्रेंट मोशन या पुली ब्लॉक सिस्टम। अभी टाइम हमारा खत्म होने को आ गया, हो गया ऑलरेडी 45 मिनट का लेक्चर था, 55 पे पहुंच गया हूं गाड़ी, तो हम लोगों को रुकना तो पड़ेगा आज। आज के लेक्चर में हम लोगों ने क्या सीखा? न्यूमेरिकल्स ही सीखे। उसके बाद में यूनिफॉर्म मासिव रोप सीखा, जिसको मैंने क्या बताया भैया, रोप को यूनिफॉर्म मासिव रोप है मतलब उसके टुकड़े कर दीजिए और उसे क्या बना दीजिए, ब्लॉक बना दीजिए और उनके बीच में मासलेस स्ट्रिंग कनेक्ट कर दीजिए। वही सिंपल सवाल है जो पिछले लेक्चर में किया वही आज दोहरा दिया। क्लियर हुआ? तो लिंक देखो, अभी तक हम लोग पुराने वहां से कहीं पे भटक के नहीं गए इधर उधर, सब कुछ वही लिंक चल रहा है। मतलब आप सोचिए सिर्फ इस पे प्रैक्टिस बहुत ज्यादा करनी होती है। यहां तक ये जो चैप्टर है ना मैकेनिक्स वाला जो पोर्शन, उसमें प्रैक्टिस बहुत रिक्वायर्ड है। तो अलग अलग पॉसिबिलिटी, अलग अलग वैरायटी, अलग अलग कॉम्बिनेशन बना बना के हम लोगों को सवाल करने हैं, जिससे आपको कॉन्फिडेंस बूस्टअप हो। यदि मैं सवाल कराते बैठे तो पूरे साल भर हम लोग Laws of Motion ही सीखेंगे भैया। हम लोगों को ऐसा नहीं करना है अभी। तो हम लोग देखो टेंशन के फोर्स पे ही पहुंचे। आप याद कीजिए classification of contact force, non contact force. Non contact में पहले वेट पढ़ लिया, उसको हटा दिया साइड में, कॉन्टैक्ट में आया नॉर्मल रिएक्शन, एक लेक्चर आधा आधा लेक्चर भी पूरे से नहीं पढ़ा नॉर्मल कॉन्टैक्ट, नॉर्मल रिएक्शन तो हम लोगों ने। उसके बाद से हम लोगों ने फोर्स में घुसना चालू किया, कॉन्टैक्ट में कौन सा टेंशन, इतने दिन से टेंशन ही पढ़ रहे हैं हम लोग। देखो कई लोगों को तो टेंशन का नाम सुनते ही अब टेंशन हो गई होगी। चलो कोई बात नहीं, अपने मन को सांत्वना दो, मन को थोड़ा सा धीरज दो कि हमसे होगा, जरूर होगा, तो डरने की जरूरत नहीं है, उसको बहलाओ मन को। माना याद है कि नहीं? हाँ चलो ठीक है। सो आज के लिए बेटा बस इतना ही, मुलाकात फिर से करेंगे आने वाले अगले लेक्चर के दरमियान। सो तब तक के लिए धन्यवाद।